तो देखा आपने कितनी अच्छी खासी अर्निंग आप कर सकते हो। पर पेज पे आप सिक्स डॉलर सेवन डॉलर कितना भी अर्न कर सकते हो। डिपेंड करता है आपकी पढ़ाई पे, आपने कहाँ तक पढ़ाई की है और आप काम कितनी जल्दी खत्म करते हो। यहाँ पे आपको बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है, आप जितना चाहो उतना काम कर सकते हो, जब चाहो तब काम कर सकते हो। work from home है, घर पे बैठ के आराम से आपको काम करना है। डिग्री की इसमें ज़रूरत है, अगर आपके पास है तो आपकी अर्निंग बढ़ जाएगी। स्किल्स typing आपको अच्छे से आनी चाहिए ताकि आप फटाफट फटाफट टाइप करो और जिस भी चीज़ के बारे में ये बोले उस बारे में अच्छे से आप जल्दी जल्दी लिख सको। बाकी अदर जो डिटेल्स हैं वो आपको वीडियो में मिल जाएंगी। वीडियो को अच्छे से ज़रूर से देखना ताकि आप हर एक चीज़ समझ पाओ, कोई भी पॉइंट आपसे मिस ना हो। और हाँ, यहाँ पे आपको एक फॉर्म फिल करना होता है, वो एज आपका सीवी वर्क करता है, तो उसको बहुत अच्छे से आपको फिल करना है। मैंने डिटेल में आपको बताया है आपको कहाँ पे क्या फिल करना है, ज़रूर से उसको ध्यान से देखना और अच्छे से फॉर्म फिल करना, यानी कि अच्छे से अपना सीवी जनरेट करना ताकि आपके एक्सेप्टेंस के चांसेस बढ़ जाएं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले ज़रूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और साथ ही वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना आपको और किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए और ये वीडियो आपको कैसी लगी। तो चलिए जल्दी से हम अपनी वीडियो को करते हैं स्टार्ट।
अगर आपने स्टडी की है सिर्फ टेंथ या ट्वेल्थ तक तो आपको यहाँ पे पर पेज पे अर्निंग होगी सिक्स डॉलर या फिर सेवन डॉलर। वहीं अगर आपने कॉलेज कंप्लीट किया है तो आपकी अर्निंग बढ़ जाएगी, आपकी अर्निंग हो जाएगी नाइन डॉलर या फिर सेवन डॉलर। अगर आप यूनिवर्सिटी पास आउट हो तो आपकी अर्निंग हो जाएगी टेन डॉलर या फिर एट डॉलर। मास्टर्स किया है आपने तो थर्टीन डॉलर से लेके टेन डॉलर तक की आपकी अर्निंग होगी और अगर पीएचडी की है तो फिफ्टीन डॉलर से लेके ट्वेल्व डॉलर, ये पर पेज आपकी अर्निंग होने वाली है। अब ये कहीं पे ज्यादा कहीं पे कम क्यों लिखी है? क्योंकि आपको ना एक डेडलाइन दी जाएगी। मान लो कि आपने ट्वेंटी फोर आवर्स की डेडलाइन का वर्क कंप्लीट किया तो आपको अर्निंग ज्यादा होगी। अगर आपने 48 आवर्स, 3 डेज, 5 डेज, 7 डेज, 14 डेज वाली डेडलाइन का काम कंप्लीट किया है तो आपकी अर्निंग कम होगी। यानी जितना जल्दी आप काम करोगे ना उतनी ज्यादा आपकी अर्निंग यहाँ पे होने वाली है। अब ये तब आपकी अर्निंग है जब आपकी English as a second language है। अगर मान लो कि इंग्लिश आपकी नेटिव लैंग्वेज है तो आपकी अर्निंग ना एकदम से इंक्रीज हो जाएगी। तो आप देख रहे हो हाई स्कूल पास आउट को ट्वेल्व डॉलर, कॉलेज को fifteen dollar, university sixteen dollar, masters twenty two dollar और पीएचडी ट्वेंटी सिक्स डॉलर तक इंक्रीज हो जाएंगे यहाँ पे। बट हमारी एज अ सेकेंड लैंग्वेज है इंग्लिश, तो हम यहाँ पे इसी के प्राइस देखेंगे। आप सिक्स डॉलर से लेकर फिफ्टीन डॉलर तक अर्न कर सकते हो। टोटली डिपेंड करता है कि आपने कहाँ तक स्टडी की है और आप अपना काम जो है वो कितनी जल्दी या कितना लेट कंप्लीट करते हो। देखिए, इस वेबसाइट का नाम है Writers Lab डॉट कॉम। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करोगे, ऐसा आपके सामने पेज आ जाएगा। यहाँ पे आप देखोगे कि जो इनके राइटर्स हैं वो कितना अर्न करते हैं, जो इनके बेस्ट राइटर्स हैं। तो आप देखोगे कितने ऑर्डर कंप्लीट किए हैं, 113 पेजेस कितने थे, 294 पेजेस थे। अर्निंग कितनी हुई है, 4727 डॉलर। तो आप देख सकते हो टोटल कितने ऑर्डर लिए हैं, कितने पेजेस हैं, कितनी अर्निंग हुई है, सारी चीज आप इनकी देख सकते हो। ये जो ऊपर के दो है ना, ये नेटिव लैंग्वेज वाले हैं जिनकी English as a native language है, और आप नीचे वाले जो दो देख रहे हो ना, ये एज अ इंग्लिश इनकी, ये वो हैं जिनकी English as a second language है। आप देखोगे इन्होंने 294 पेजेस किए हैं, इन्होंने 295 पेजेस किए हैं, बट स्टिल अर्निंग में कितना डिफरेंस आ जाता है, राइट। अब आपको क्या करना है, आपको करना है रजिस्टर नाउ पे क्लिक। पहले आप अपना यहाँ पे सीवी फिल करोगे, एक फॉर्म आएगा वो आपको फिल कर देना है। उसके बाद इनकी तरफ से आएगा एक टेस्ट, आपको वो पास करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको काम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। राइट एंड अर्न, अपनी अर्निंग आपको अपने पास ले लेनी है। रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे, रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ चुका है। फर्स्ट नेम लिख देना है, लास्ट नेम लिख देना है, आपका जेंडर चूज कर लेना है, कंट्री यहाँ से आपको चूज कर लेनी है। अब कंट्री यहाँ पे ना मोस्टली हर कंट्री आपको मिल जाएगी, तो आप जिस भी कंट्री से हो आपको चूज कर लेना है। हर कंट्री यहाँ पे वर्क कर सकती है, आप किसी भी कंट्री से हो आप काम कर सकते हो। उसके बाद आपकी सिटी यहाँ पे लिखनी है, ईमेल आईडी लिखनी है, उसको दोबारा से रीटाइप कर देना है। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ना ईमेल आईडी के नीचे लिखा होगा ऑल्टरनेटिव ईमेल एड्रेस, तो यहाँ पे ना आपको अपना दूसरी ईमेल आईडी लिखनी है, ठीक है। पासवर्ड लिख देना है यहाँ पे, पासवर्ड को रीटाइप कर देना है, फोन नंबर अपना लिख देना है, ऑल्टरनेटिव फोन नंबर यानी कि अपना कोई दूसरा फोन नंबर हो वो आपको यहाँ पे लिख देना है। स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि क्या आपने कभी भी किसी ऑनलाइन एकेडमिक असिस्टेंस कंपनी के साथ काम किया है, हाँ या ना, येस और नो। क्या आप 24/7 अवेलेबल हो गए, येस और नो। और स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कौन से स्टाइल से आप फेमिलियर हो, M L A, A P A, Chicago, Harvard, not applicable, other, जो भी आपका ऑप्शन हो ना आपको वो चूज कर देना है, ठीक है। आपकी नेटिव लैंग्वेज कौन सी है वो आपको लिख देना है, और कौन सी लैंग्वेज आपको आती है वो आपको लिख देना है। किस लैंग्वेज में आप एकेडमिक पेपर्स लिख सकते हो, लाइक इंग्लिश में, जर्मन में, स्पेनिश में, फ्रेंच, अदर, वो आपको टिक कर देना है। स्क्रॉल डाउन करेंगे, आपकी हाईएस्ट एकेडमिक डिग्री क्या है, लाइक आपने ट्वेल्थ की है, एसोसिएट हो, बैचलर हो, मास्टर हो, पीएचडी की है, वो चूज कर लेना है। अब यहाँ पे बात आती है जैसे कि आपकी ना नीश क्या है, आपने ना किस चीज में कॉलेज किया है या फिर आपने डिग्री ली है, वो आपको यहाँ से चूज कर लेनी है, ठीक है। स्क्रॉल डाउन करेंगे, काफी सारे ऑप्शंस हैं, आपका इनमें से एक ऑप्शन जरूर होगा, आपको अच्छे से रीड करना है और चूज कर लेना है। और किस चीज में आपकी स्पेशलाइजेशन है, जैसे कि एकेडमिक पेपर्स में है, एडमिशन पेपर्स में है, वो चीज ना यहाँ पे आपको चूज कर लेनी है। देखो सारी चीजें ना आपके सामने लिखी होती है, बस आपको अच्छे से चूज करना होता है उन्हें, ठीक है। किस सॉफ्टवेयर या फिर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से आप फेमिलियर हो, AutoCAD, C plus plus, Java programming, others. देखो अगर आपकी इनमें से कोई भी नहीं है ना, अदर्स पे टिक कर देना, ठीक है। स्क्रॉल डाउन करोगे, अबाउट मी, आपके बारे में थोड़े से यहाँ पे आपको बातें लिखनी है, कम से कम 400 कैरेक्टर्स तो आपको लिखने हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपने इनके बारे में कहाँ से सुना है, गूगल एड देखा है, कोई बिंग एड देखा है, सर्च इंजन से पता चला है, लिंक्डइन, रिकमेंडेशन, फेसबुक, कहाँ से आपने इनके बारे में सुना है वो चीज़ आपको लिख देनी है। अब यहाँ पे जो नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है ना, सेम नंबर आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। इनकी टर्म्स एंड कंडीशंस को आप यहाँ से रीड कर सकते हो, टिक कर देना है। उसके बाद रीड करने के बाद टिक करना है, पहले अच्छे से रीड कर लेना, थोड़ा सा टाइम एक्स्ट्रा निकाल लो, रीड करो, अच्छे से समझो, उसके बाद अग्री कर देना है और सबमिट पे कर देना है क्लिक। अब क्या होगा, यहाँ पे तो हमने फॉर्म फिल कर दिया है, ठीक है, अपना सीवी एक टाइप से हमने रेडी कर दिया है। अब इसके बाद ये ना आपको एक टेस्ट देंगे। टेस्ट में क्या हो सकता है, या आपको बोल सकते हैं write an essay on programming language. तो आपको क्या करना है, देखो मैं ना आपको एक ट्रिक तो बता दूंगी, बट ये ट्रिक कितने लंबे टाइम तक वर्क करेगी वो चीज़ मैं आपको नहीं बोल सकती हूँ। इसीलिए मेरा ना फर्स्ट ओपिनियन हमेशा ये रहता है कि जो चीज़ आपको आती है, जो काम आपको आता है, आप उस काम को करो। आपको यहाँ पे जो टेस्ट मिलेगा आप उसको खुद से करो, ठीक है। फिर भी अगर आपसे वो खुद नहीं हो रहा है तो आप क्या कर सकते हो, आप चैट जीपीटी को यूज करें। चैट जीपीटी आपको सर्च करना है, पहली वेबसाइट आ जाएगी, अकाउंट क्रिएट कर लेना अगर क्रिएट नहीं है तो। उसके बाद यहाँ पे लिख दो, जैसे कि इन्होंने क्या बोला है कि एस्से लिखना है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे, मैंने ये एग्जाम्पल लिया है, कुछ भी वो एस्से का बोल सकते हैं, टॉपिक कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे लिख दिया हमने, एंटर प्रेस कर दिया। अब चैट जीपीटी आपको यहाँ पे पूरा एस्से लिख के दे देगा, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको ना इसमें एडिट करनी है चीजें, जैसे कि मान लीजिए एक पैराग्राफ ले लिया आपने, ठीक है, इसमें पूरा पैराग्राफ आपने रीड कर लिया। अब आपको ये अपने लैंग्वेज में लिखना है, यानी कि अपने वर्ड्स में लिखना है। अगर आप वो भी नहीं कर सकते हो तो आप पैराफ्रेजिंग टूल्स को यूज कर सकते हो। गूगल पे आप सर्च करोगे पैराफ्रेजिंग टूल्स, तो बहुत सारे टूल्स आ जाते हैं जिनको आप फ्री में यूज कर सकते हो। तो उन टूल्स को यूज करना है आपको, उससे क्या होगा कि वर्ड्स चेंज हो जाएंगे बट मतलब सेम रहेगा। अभी जब वो इसको चेक करेंगे तो एआई चेकर में ना पता चल जाएगा कि हाँ भाई किसी ना किसी एआई टूल से लिखवाया है। बट जब आप इसको पैराफ्रेज कर दोगे, पैराफ्रेज भी आपको ना दो से तीन बार करना पड़ेगा, उसके बाद जो एआई रिटर्न वाला एक सिंबल रहता है ना वो हट जाएगा। उसके बाद क्या आएगा कि ये जो आर्टिकल है, ये जो एस्से है वो ह्यूमन रिटर्न है, ऐसा शो होगा। तो ये ट्रिक है, आप इसको यूज कर सकते हो। बट ये ट्रिक आपके लिए कितना लंबे टाइम तक वर्क करेगी वो चीज़ मैं आपको नहीं बोल सकती हूँ। इसलिए मेरा पहला सजेशन यही होगा कि जो चीज़ आपको आती है उसको अच्छे से करो। आपको जो भी आर्टिकल या ऐसे बोला जाता है आप वो खुद से लिखो। अगर नहीं लिख पाते हो तो आप ना उसके बारे में एक वीडियो देख लो, आपको सारी नॉलेज आ जाएगी, फिर अपने वर्ड्स में लिख दो। अगर वो भी नहीं कर सकते हो तो आप चैट जीपीटी का यूज कर सकते हो। बट अगर आप चैट जीपीटी का यूज करते हो तो आपको पैराफ्रेज करना ही पड़ेगा, कम से कम तीन बार आपको पैराफ्रेज करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें ना आपका टेस्ट हो रहा है। अगर वैसे कोई काम होता जैसे आर्टिकल लिखने का तो उसमें आप एक बार भी पैराफ्रेज करोगे तो चलता है, बट यहाँ पे टेस्ट है तो वो अच्छे से चेक करेंगे, दस बार वो आपकी चीजें चेक करेंगे। इसीलिए आपको ना फुल श्योर होना है कि हाँ कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए, इसीलिए तीन बार पैराफ्रेज जरूर करना है इस पूरे एस्से को। I hope आप सब कुछ समझ चुके हो। तीन तीन ऑप्शन मैंने आपको दे दिए हैं, आप जिस तरीके से वर्क करना चाहो आप वर्क कर सकते हो। पर पेज पे आपकी अर्निंग कितनी है वो भी मैंने आपको बता दी है। अब जब आप अर्निंग यहाँ पे कर लोगे तो आप उसको कैसे अपने पास ले सकते हो, तो उसके लिए ऑप्शन है पेपाल का है, वायर ट्रांसफर है, बैंक ट्रांसफर में आप ले सकते हो। और भी ऑप्शंस हैं, जब आप अकाउंट क्रिएट करोगे अपने डैशबोर्ड पे जाओगे तो वहां पे आपको मिल जाएंगे। I hope आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ चुका है। अगर स्टिल कोई भी दिक्कत है, कुछ भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको जल्द से जल्द रिप्लाई करूंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो मुझे कमेंट में ज़रूर से बताना ताकि मैं ऐसी और भी वीडियोस आपके लिए लाती रहूं। साथ ही इस वीडियो को लाइक भी करना, शेयर भी करना अपने फैमिली, फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में, जिससे कि वो भी अच्छी से अच्छी अर्निंग कर सके। और चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि आपको और ऐसी वीडियोस मिलती रहे related to how to earn money online, work from home, part time job, make money online and much more. And friends, bell icon को ज़रूर से ऑल पे सेट करना, अदरवाइज आपके पास नोटिफिकेशंस नहीं आएंगे, जिसकी वजह से बहुत सारे वीडियोस आपसे मिस हो जाएंगे। तो चलिए अब एंड करते हैं इस वीडियो को। Thanks for watching this video. अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।